नमस्कार दोस्तों, Apni Post में आपका एक बार फिर से स्वागत है। शुक्रवार को मुंबई में हुई reliance AGM में ऐसे पल भी आए जब अंबानी परिवार भावुक हो गया। मुकेश अम्बानी ने जब reliance के पिछले 40 सालों की उपलब्धियां और उनकी वजह बताई और इसका श्रेय अपने पिता और reliance के फाउंडर धीरूभाई अंबानी को बताया तो मां kokilaben की आंखों में आंसू छलक आए। पूरी स्पीच के दौरान अंबानी ने तीन बार अपने पिता धीरूभाई अंबानी का नाम लिया। वह बोले, जैसा नेटवर्क और डाटा आज मुंबई और दिल्ली के लोगों को मिलता है, वैसा ही एक्सेस गांव के लोगों तक पहुंचाना मेरा पहला उद्देश्य है। यही धीरूभाई अंबानी का भी विजन था। उनके सपने को जियो के जरिए हमारा पूरा करने का लक्ष्य है। पिता के बारे में बात करते हुए मुकेश अम्बानी भी भावुक नजर आए। उन्होंने कहा, धीरूभाई अंबानी हमेशा यंग लीडरशिप चाहते थे। आज reliance जियो यंगस्टर्स की कंपनी है। जियो के डायरेक्टर ईशा और आकाश की उम्र 25 साल है। जियो एम्प्लॉयज की एवरेज एज 32 साल है। वे बोले, धीरूभाई अंबानी का विजन ही है जिसे हमने गाइड किया, जिससे हम इतना आगे भी बढ़े। उन्होंने कहा कि वे आज भी हमारे दिल में जिंदा हैं। इसके बाद धीरूभाई अंबानी से जुड़ी पुरानी वीडियो की रिकॉर्डिंग दिखाई गई। मुकेश अम्बानी ने अपनी पूरी स्पीच में एक बार भी अपने दूसरे बेटे अनंत अंबानी का नाम नहीं लिया। पिता धीरूभाई अंबानी के अलावा मुकेश अम्बानी ने दो बार प्राइम मिनिस्टर narendra modi का नाम भी अपनी स्पीच में लिया। वह बोले कि digital india कैंपेन से देश तेजी से आगे बढ़ रहा है। वह बोले, india इस साल अपनी आज़ादी की 48वीं एनिवर्सरी सेलिब्रेट करेगा। jio india डिजिटल आज़ादी देने में यह काम कर रहा है। वह बोले कि पिता धीरूभाई अंबानी आज भी हमारे साथ हैं और हम उन्हें फील करते हैं। इस दौरान मां kokilaben भावुक नजर आई। मुकेश अम्बानी ने अपनी स्पीच के दौरान दो बार मां kokilaben का नाम भी लिया। आपकी इस बारे में कोई अगर टिप्पणी हो तो कमेंट बॉक्स में अवश्य शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपका एक सब्सक्रिप्शन हमारी प्रेरणा बढ़ाता है। धन्यवाद।